आदिवासियों पर अन्याय अत्याचार करना बंद करो, बंद करो, बंद करो।
उसके बाद छुड़ा जा रहा था मैं, फिर मेरे मेरे ऊपर हाथ लगा दिया, मारने लगा आगे पीछे से।
कौन मारा?
ishwar sahu का लड़का।
जबरदस्ती मेरे लड़के के साथ मारपीट करने किया उसने। अपराध दर्ज करना ही था तो जांच करने के बाद ही अपराध दर्ज करना था। ये तो पूरी पूरी षड्यंत्र है।
छत्तीसगढ़ के अलग अलग क्षेत्रों में मच रहे बवाल के बीच एक खबर ishwar sahu के विधानसभा क्षेत्र साजा से है, जहां विधायक भाजपा के आरोपी भाजपा विधायक का बेटा और पीड़ित है एक आदिवासी। अब स्थिति इतनी बिगड़ गई है कि छत्तीसगढ़ का सर्व आदिवासी समाज विरोध पर उतर आया है। सवाल ये है कि ऐसा क्या हुआ कि भाजपा विधायक के बेटे पर S T S C act के तहत एफ I R दर्ज की गई। चलिए आपको विस्तार से बताते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है गजल शर्मा और आप देख रहे हैं Khabar Bebak. दशहरा के दिन जब रावण दहन हो रहा था, तब साजा विधानसभा के चेचन माटा गांव के मैदान में ishwar sahu के बेटे krishna sahu ने आदिवासी युवक मनीष मंडावी के साथ मारपीट की और जातिगत गालियां भी दी। दरअसल ये घटना तेरह अक्टूबर को साजा पुलिस स्टेशन इलाके के चेचान माटा गांव में हुई, जहां अठारह वर्षीय आदिवासी युवक मनीष मंडावी ने सोमवार को अपनी शिकायत में आरोप लगाया कि जब वो एक विवाद को सुलझाने का प्रयास कर रहा था, तब krishna sahu और उसके आठ नौ दोस्तों ने उसके साथ गाली गलौच और मारपीट की। इस बीच मंडावी के मित्र राहुल ध्रुव और krishna sahu के बीच विवाद हो गया था। मंडावी उन्हें शांत करने की कोशिश कर रहा था तो साहू और उसके दोस्तों ने उसके साथ दुर्व्यवहार किया और उसकी पिटाई कर दी। इस मामले को लेकर ishwar sahu के बेटे पर पुलिस ने कई धाराएं लगाई हैं। बी एन एस की धारा दो सौ छियानवे यानी कि अश्लील कृत्य, एक सौ पंद्रह दो यानी कि स्वेच्छा से चोट पहुंचाना, तीन सौ इक्यावन तीन आपराधिक धमकी, तीन पांच यानी कि सामान्य इरादा और एस सी एस टी अत्याचार निवारण संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। हालांकि इस मामले में अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। इस घटना के बाद छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज आक्रोशित नजर आ रहा है। यह आक्रोश भाजपा विधायक ishwar sahu के बेटे krishna sahu को गिरफ्तार किए जाने की मांग को लेकर हो रहा है। समाज ने पांच मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपा है। मांग पूरी नहीं होने पर आने वाले दिनों में रायपुर में आंदोलन करने की चेतावनी भी दे दी है। समाज ने अपने ज्ञापन के माध्यम से पांच मांगे रखी हैं, जिसमें आरोपी krishna sahu और उसके साथी को अनुसूचित जाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत तत्काल गिरफ्तार किया जाए, दूसरी ये कि पीड़ित मनीष मंडावी और उसके साथियों पर दुर्भाग्यपूर्वक फर्जी एफ I R को निःशर्त निरस्त किया जाए। तीसरी मांग ये है कि गोंड समाज अन्य तीन युवक पर दुर्भाग्यपूर्वक धारा एक सौ इक्यावन के तहत मुकदमा समाप्त किया जाए। चौथी ये कि जांच को प्रभावित करने वाले साझा एस डी एम को हटाया जाए। और पांचवी और आखिरी मांग ये है कि साजा थाना प्रभारी चंद्रदेव वर्मा को भी हटाया जाए। इस पूरे मामले को लेकर विधायक ishwar sahu का कहना है कि मेरे बेटे के खिलाफ बिना जांच के एफ I R दर्ज की गई है, जो कि गलत है। इसकी जांच होनी चाहिए, चाहे दोषी कोई भी हो, कार्रवाई जरूर होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस के लोग मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, जो उनकी तरफ से एक साजिश है। ishwar sahu ने कहा कि आदिवासी भाई मेरे पास आया था, ऐसी कोई बात नहीं, और बच्चों में सांस्कृतिक कार्यक्रम के चलते वाद विवाद हो गया था। वहीं राजीनामा कर मेरे निवास से निकले ही थे कि उसके बाद कांग्रेस के लोग सामाजिक लोगों को थाना ले गए और बिना जांच के रिपोर्ट दर्ज करवा दी। विधायक ishwar sahu का कहना है कि चुनाव के मैदान में कांग्रेसी मुझे हरा नहीं सके, उन्हें मुंह की खानी पड़ी तो बेटे को मोहरा बनाकर मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि इस मामले को लेकर देखने वाली बात यह होगी कि विधायक ishwar sahu के बेटे krishna sahu की गिरफ्तारी होती है या नहीं। इस मामले को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।